हृदय की कोई भाषा नहीं, हृदय हृदय से बातचीत करता है और हिंदी हृदय की भाषा है। ध्यान से सुनना, राज ये गहरा मैं धीरे से खोल रही हूँ, कानून से नहीं दिल से सुनना, मैं हिंदी में बोल रही हूँ। नमस्कार, मैं इफ्रा कुलसुम, दूसरी कक्षा की विद्यार्थिनी। आज हिंदी दिवस समारोह के उपलक्ष्य में आप सबको हार्दिक अभिनंदन और बहुत शुभकामनाएं देती हूँ। हिंदी हमारे दिल की भाषा, हिंदी हमारे रोजगार का जरिया, हिंदी आपस में जोड़ने का एक संपर्क सूत्र, हिंदी एक ऐसी जुबान जो कश्मीर से कन्याकुमारी तक सारे देश को एक धागे में पिरोती है। तो क्या उस हिंदी को एक ही दिन में, एक ही दिवस पर समेटा जाना मुमकिन है? शायद नहीं। हिंदी किसी एक दिन की मोहताज भी नहीं है। लेकिन हिंदी का गौरव आज देश में ही नहीं दुनिया में बढ़ रहा है। ऐसे में किसी एक दिन तो अपनी जुबान को, अपनी भाषा को सलाम करना बनता है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने निर्णय लिया था कि भारत की राजभाषा हिंदी ही होगी। इस निर्णय को महत्व देने के लिए और हिंदी के उपयोग को प्रचलित करने के लिए साल उन्नीस सौ तिरपन के उपरांत हर साल 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। हृदय की कोई भाषा नहीं, हृदय हृदय से बातचीत करता है और हिंदी हृदय की भाषा है। ये वाक्य राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने हिंदी भाषा के लिए व्यक्त किए थे। हम सभी को कोशिश करनी चाहिए कि हमारी राजभाषा हिंदी पूरी दुनिया में पूरे सम्मान के साथ खड़ी हो सके। इसलिए हमें शुद्ध हिंदी बोलनी चाहिए, शुद्ध हिंदी लिखनी चाहिए और अच्छे हिंदी शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। फिलहाल मैं ले रही हूँ आपसे आज्ञा इसी वादे के साथ कि हम सब हिंदी को आगे बढ़ाने में जी जान से योगदान देंगे। नमस्कार।